नमस्कार। आज अलीगढ़ की घटनाओं के सिलसिलेवार डिस्क्रिप्शन में आज क्राइम से इतर, क्राइम से अलग एक ऐसी समस्या के बारे में डिस्कस करूँगा जो मुझे अपनी पूरी तैनाती के समय भीतर ही भीतर कुरेदती रही। जिस दिन 11 नवंबर 2016 को मैं लखनऊ से अलीगढ़ की अपनी पोस्टिंग एसएसपी अलीगढ़ के रूप में ज्वाइन करने के लिए आ रहा था, तो अलीगढ़ से जो लोग अच्छी तरह परिचित होंगे वो ये जानते हैं कि रसलगंज चौराहे से जब आपको सिविल लाइन की तरफ जाना हो तो एक कठपुला है, यानी रेलवे लाइन के ऊपर बना हुआ रेलवे ओवर ब्रिज जिसको कहते हैं, कि नीचे रेलवे लाइन है और पुराने शहर से नए शहर को जाने को एकमात्र कनेक्टिंग लिंक है। 2018 में एक दूसरा पुल ज़रूर बना, लेकिन उससे पहले कठपुला ही एकमात्र साधन था पुराने शहर से नए शहर में जाने के लिए। हमेशा जाम रहता था, क्योंकि सारे पुराने शहर से इकट्ठा होकर लोग जिनको सिविल लाइन, एएमयू या उस तरफ धौर्रा माफ़ी, क्वारसी जाना हो, उनके पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था सिवा कठपुला पे जाने के। इस पुल की उम्र भी बहुत होगी, कोई बताने वाला नहीं था, और ऐसा लगता है कि पहले ये लकड़ी का पुल रहा होगा, इसीलिए इसको काठ का पुल यानी कठपुला कहते हैं। और उस लकड़ी के पटरों के अवशेष आज भी उस पुल पर मौजूद हैं। <clears throat> ये सीमेंट का या कंक्रीट का बना हुआ पुल नहीं है, रेलिंग उसकी बनी हुई है। समय समय पर उस पर ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए बीच बीच में पतले पतले डिवाइडर भी लगा दिए जाते हैं। <clears throat> लेकिन चूंकि एक ही पुल है, संकरा है, और संभवतः ये आज़ादी के समय या उससे पहले के समय में रेलवे द्वारा ही बनाया गया होगा, क्योंकि उसमें जो मटेरियल लगा हुआ है लोहे का, वो पुराने रेलवे ब्रिजेज में ही देखने को मिलता है। तो जब मैं लखनऊ की तरफ से आ रहा था, रसलगंज चौराहे से उस पर क्रॉस कर रहा था सिविल लाइन जाने के लिए, क्योंकि वहीं हमारा कार्यालय था और वहीं आवास था। तो मैंने जब ढलान शुरू होती थी इसकी कठपुला की सिविल लाइन की तरफ, तो बाएं हाथ को एक पेड़ है, संभवतः आज भी होगा, या जिनको याद हो दो तीन साल पहले की बात, एक बबूल का पेड़ है जिसमें ढेर सारे कपड़े पड़े रहते हैं। कोई सौ या दो सौ के आसपास हर तरह के छोटे बच्चों के कपड़े, सारे कपड़े, shirt, pant, half pant, underwear, बनियाइन, टी शर्ट, पैंट, सब कुछ उसके ऊपर टंगा मिलेगा आपको। और वो अनायास ही आपका ध्यान आकृष्ट करेगा और कम से कम बाहर से जो लोग आ रहे हैं, जो वहाँ के रोज़ रहने वाले हैं, उनको शायद आदत पड़ गई है, लेकिन बाहर से आने वालों का वो ध्यान आकृष्ट करता है। <clears throat> बहुत बड़ा सा पेड़ है। पेड़ तो वैसे नौरंगी लाल इंटर कॉलेज के कैंपस में लगा हुआ है, लेकिन उसका ऊपरी हिस्सा बिल्कुल रेलिंग से रेलिंग से सटा हुआ है। रेलिंग से दिखाई पड़ता है, अगर आप हाथ उसमें लगाएँगे तो वो पेड़ की पत्तियाँ भी आपके हाथ में आ जाएँगी। <clears throat> जाते हुए देखा, मैंने अपने ड्राइवर से पूछा कि भाई ये पेड़ पे कपड़े हैं, वो कुछ नहीं बता पाया। खैर मैं नया नया गया था इसलिए बहुत ज़्यादा उसकी तरफ ध्यान नहीं गया। उसके बाद धीरे धीरे दो महीने, चार महीने, छः महीने बराबर आते जाते मैं उसको एक टक देखता था। उस समय मेरे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे ऋषिकेश भास्कर यशोद, उत्तर प्रदेश काडर के आईएएस अधिकारी थे। वर्तमान में वो इंटर स्टेट डेपुटेशन पर महाराष्ट्र में स्वास्थ्य विभाग के बड़े अधिकारी हैं। <clears throat> फिर घूमते घूमते चार छः महीने में मैंने ये नोटिस किया कि इस इस पेड़ के अलावा शहर में और कई पेड़ हैं जिन पर ये कपड़े टंगे रहते हैं। एक बार तो मेरे विचार में आया कि हो सकता है आ, आ, कहीं पानी बहुत ज़्यादा बरसने पर यहाँ पानी का स्तर ऊंचा हो जाता हो, बाकी जगहों पर, नादा पुल के लिए नहीं, क्योंकि नादा पुल में अगर पानी उतना पहुंचेगा तो पूरा शहर डूब चुका होगा। लेकिन बाकी जगहों पर ऐसा लगता था जैसे जब पानी बरसात का इकट्ठा हो और एक किसी एक दिशा में बह रहे बहता हो तो छोटे मोटे कपड़े उसमें फंस जाते हैं और जब पानी उतर जाता है तो वो पेड़ पर ही रह जाते हैं। ऐसे दो स्थान और बहुत ही पॉप, बहुत ही प्रोमिनेंट हैं शहर के भीतर। ये मैं बात कर रहा हूँ बिल्कुल शहर शहर के केंद्र में, हार्ट ऑफ द सिटी. एक तो नादा पुल से सरसौल की तरफ जब आप जाएंगे तो कोई सौ डेढ़ सौ मीटर आगे बाएं हाथ को एक और बबूल का पेड़ है जिस पे सैकड़ों कपड़े फंके फंसे हुए हैं, लटक रहे हैं। दूसरा है क्वारसी बाईपास पर कयामपुर मोड़ से पहले दाहिने हाथ एक पेड़ है, उस पे भी इसी तरह बहुत ढेर सारे बच्चों के छोटे रंग बिरंगे कपड़े उसमें पड़े हुए हैं। बच्चों के भी, बड़े बड़ों के भी, सबके कपड़े वहाँ आपको पड़े हुए मिलेंगे। <clears throat> डीएम साहब से मैंने जिक्र जिक्र किया, अक्सर कानून व्यवस्था की स्थितियों से निपटने के लिए एसएसपी को डीएम के साथ होना होता है और ऋषिकेश भास्कर यशोद बहुत ही सरल, बहुत गंभीर, धीर गंभीर, क्वालिफाइड डॉक्टर, क्वालिफाइड में बीएस डॉक्टर और बहुत ही सज्जन व्यक्ति थे, यंग थे। और कभी भी उन्होंने मना नहीं किया, अगर कहा गया कि फ़लाँ जगह चलना है, वो फ़ौरन या तो आ जाते थे या मैं उनके साथ हो लेता था। और <clears throat> बहुत ही निडर, बेखौफ और सही तरीके से सीधे रास्ते पर चलने वाले अधिकारी थे। मैंने एक बार कभी उनसे ज़िक्र किया था कि सर आते जाते इसको देखिए और ज़रा पता करिए, मेरा, मेरे लिए कौतूहल का विषय है कि आखिर इतने कपड़े, सौ दो सौ जोड़ी कपड़े उस पर टंगे हुए हैं और कभी गायब भी नहीं होते, कोई चोरी भी नहीं करता, क्या वजह है? <clears throat> एक दिन और इसी तरह पुल से जब क्रॉस कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि कप्तान साहब आप बार बार कहते हैं, मैंने अपने यहाँ स्टाफ में भी पूछने की कोशिश की लेकिन किसी ने कुछ जानकारी दी नहीं, कोई इसके पीछे लॉजिक या कोई कारण कोई बता नहीं पाया, क्यों ऐसा होता है ये भी नहीं समझ पा रहा हूँ मैं। इत्तेफाक से एक दिन वहाँ पर ढलान के पास ही एक एक्सीडेंट हुआ। एक मोटरसाइकिल जिस पे दो लोग थे और एक कार जिसमें चार पांच लोग थे, अचानक आमने सामने भिड़ गए और उसमें जो मोटरसाइकिल सवार थी उनमें से एक बहुत सीरियस हो गया, हालांकि बाद में उसकी जाके मृत्यु भी हो गई थी। भीड़ लग गई। मैं पुराने शहर से आ, किसी काम से लौट के उसी कठपुला से होके जा रहा था। <clears throat> मैंने भी गाड़ी गाड़ी रोकी इसलिए कि भीड़ तुरंत हट जाए, दोनों तरफ लंबा जाम लग गया था। पंद्रह बीस मिनट में वो जाम खुल गया, लोगों का आना जाना शुरू हो गया। तब तक वहाँ काफ़ी पुलिस वाले, चूँकि जब जैसे ही लोकेशन मिलती है कि एसएसपी यहाँ पर आके रुके हुए हैं, कोई कारण है, तो जो वहाँ के स्थानीय इंस्पेक्टर होते हैं, सीओ होते हैं, वो सब आ जाते हैं कि कोई ना कोई कारण ज़रूर है। आगे <clears throat> मैंने पूछा यहाँ पुल पर पिकेट की ड्यूटी किसकी है? दो सिपाही आए, सारे हमारे एसपी सिटी अतुल भी उस समय थे, सीओ सिटी भी वहीं पर थे, <clears throat> विशाल पांडे। मैंने कहा भाई ये इतने इतने सौ सवा सौ पेड़ हैं, लेकिन एक ही पेड़ पर ये कपड़े क्यों टंगे हुए हैं? तमाम अशोक के पेड़ हैं, वहाँ से इमली का पेड़ आपको बहुत बड़ा सा दिखाई देगा, उस तरह के बबूल के और ढेर सारे पेड़ हैं, लेकिन सिर्फ एक ही पेड़ पर इतने ढेर सारे कपड़े रंग बिरंगे आते जाते, और कभी कभी वो बुरा भी लगता है, पुराने कपड़े होते हैं, चीथड़े जैसे भी लगते हैं दूर से देखने में। तो उसने कहा साहब ये तो नहीं पता कि क्यों है, लेकिन ये ज़रूर पता है मुझे कि शुक्रवार और शनिवार को सूर्योदय के पहले कुछ लोग यहाँ पर आते हैं, बच्चों को या खुद नहाते हैं और ये कपड़े इसी पर फेंक देते हैं। मैंने कहा इसका कोई कारण बताया? बोले साहब अब शुक्रवार और शनिवार को जब मेरी ड्यूटी होगी तो मैं इनको रोक के पूछूंगा भी। और मैंने कहा भाई वीडियो बना बना लेना उनका और पूछना कि क्यों करते हैं, इसके पीछे क्या उनका तर्क है, क्या उनकी कोई रवायत है, कोई उनके यहाँ का कोई पारिवारिक ऐसा धार्मिक आयोजन है या टोना टोटका है, क्या है ऐसा कि यहाँ कर रहे हैं और अब तो लगभग एक साल मुझे हो गए हैं। तो उस सिपाही ने बताया, साहब, तीन साल से तो मैं ही हूँ, मैं भी ये, इस पर कभी कम नहीं होते कपड़े, बढ़ते ही जाते हैं। और ये तभी कम होते हैं जब तेज़ बरसात में कभी या बहुत तेज़ आंधी में एक आध डाल इसकी टूटती है तो साथ में वो सब कपड़े भी गिर जाते हैं। बाकी सब इसमें बढ़ते ही रहते हैं, कम नहीं होते। <clears throat> सिर्फ़ हवा से अगर कोई गिर गया तो गिर गया। डीएम साहब भी मेरे साथ ही थे। उन्होंने कहा, चलिए आप इतने दिन से खोज रहे हैं, पता लग जाएगा और हमें भी बताइएगा क्या वजह है। तो <clears throat> उस सिपाही ने रिलीजियसली शुक्रवार को सवेरे उसकी ड्यूटी थी। उसने वो कोशिश की जानने की कि आखिर लोग क्यों आए हुए हैं। <clears throat> उसने दोपहर में मुझे कॉल करके ये बताया कि सुबह चार बजे बहत्तर साल के श्री बैशाखी लाल, जो शीशिया पाड़ा थाना गांधी पार्क के रहने वाले थे, अपने बच्चे के साथ छः वर्ष के एक बच्चे के साथ उनका नाती रहा होगा, अपने दोपहिया वाहन से आए। रेलिंग के से सटा के अपना दोपहिया वाहन खड़ा किया उन्होंने और स्टील के एक बड़े डिब्बे में पानी ले आए थे। आप ये ध्यान रखिएगा कि ये बात मैं कर रहा हूँ 19 नवंबर की। 19 नवंबर 2017 की, यानी कड़ाके की ठंड होगी, सुबह चार बजे धुंध भी होगी। सिपाही ने बताया कि साहब धुंध बहुत थी, ठंड भी बहुत थी। वो आए और वो बच्चे को यहीं पटरी पर, जहाँ शमी की, जहाँ ये टहनियाँ हैं इसकी बबूल की, उसके नीचे बिठाया। बिठा के वो पूरा जो पानी ले आए थे उसके सिर से उसको उलट दिया। बच्चा ठंड की वजह से चिल्लाया बहुत। मैं कोने पर जो एक छोटा सा टीन शेड लगा हुआ उसके नीचे बैठा था, मैं समझ गया लोग आ गए हैं। मैं भी भाग के गया और उसको नहलाने के बाद उसके सारे कपड़े, गीले कपड़े उतार के उन्होंने उस बबूल पर फेंक दिए और एक अगोछा सा हल्का सा कंबल था उसको लपेट के और अपनी गाड़ी में बिठा लिया। मैंने गाड़ी को रोका और उनसे पूछा कि भाई ये बच्चा इतना कांप रहा है, क्यों इसको सवेरे सवेरे आपने नहला दिया? वो नाराज़ हो गए। बैसाखी लाल एकदम नाराज़ हो गए कि मैं धार्मिक कार्य कर रहा हूँ, आपने क्यों टोक दिया, इसका सारा असर ख़त्म हो गया, मैं आपकी शिकायत करूँगा। तो उसने कहा मैं तो यही पूछ रहा हूँ आपसे कि इतने छोटे से बच्चे को, चार साल पाँच साल का है, बर्फ़ जैसा पानी आपने बिना बात के नहला दिया और वो देख रहे हैं ठंड से सिकुड़ रहा है, अभी उसको कुछ हो जाए। तो उन्होंने कहा आपसे कोई मतलब नहीं, और नाराज़ होकर वो उसको बिठा के चले गए। <clears throat> उसके दस मिनट बाद शिव कुमार जी आए अपने एक दस वर्ष और एक बारह वर्ष के बच्चे को लेके। वो भी वो चार पहिया वाहन था उनके पास, डिग्गी खोली उन्होंने, डिब्बों में केन में रखा हुआ जो बीस बीस लीटर के केन होते हैं, पानी था, दोनों बच्चों को वहाँ बिठाया सड़क के किनारे रेलिंग से बिल्कुल सटाकर, और दोनों पे एक एक पीपिया वो बीस बीस लीटर की ठंडे पानी की उनके ऊपर डाल दी। सिपाही ने कहा, साहब, मैं डर गया कि मैं इनसे भी पूछूँगा तो ये भी इसी तरह नाराज़ होंगे, कहीं कोई दिक्कत न पैदा कर दें। तो मैं देख रहा था, धुंध में साफ दिखाई दे रहा था एक पटरी के इस तरफ खड़ा होके कि उन्होंने पानी डाला, उसके बाद खुद ही बच्चों के कपड़े उतारे और पूरे के पूरे कपड़े दम लगा के उस पेड़ के ऊपर तक, ऊंचाई तक, ताकि वो नीचे न गिरे, उन्होंने फेंक दिए। फेंक के उन बच्चों को ऐसे ही बिना कपड़ों के गाड़ी में बिठा लिया। <clears throat> गाड़ी में बिठा ही रहे थे तो मैंने उनसे श्री शिव कुमार से ये पूछा कि सर, इन बच्चों को को क्या परेशानी है, इससे क्या आप जो कर रहे हैं? उन्होंने कहा, देखिए, ये हम लोगों के यहाँ बताया जाता है कि ये बबूल का पेड़ है और बल्कि यही बताया गया है कि इसी पेड़ के नीचे <clears throat> अगर बच्चों को नहला के सुबह शुक्रवार और शनिवार को उनके कपड़े इसी में फेंक दिए जाएं तो उसका, उनको, उनका चर्म रोग ठीक हो जाता है। और चर्म रोग के पीछे उनका कहना ये था कि ये चर्म रोग कोई रोग नहीं है, ये किसी किसी शैतानी रूहानी ताकत का असर है इसके ऊपर। और जैसे ही ये ठंडे पानी से नहला के इस पूरे कपड़े को यहीं छोड़ देते हैं तो ये कपड़ा जब एकदम सूख जाएगा उस समय ये पूरी जो इसका असर है, जो जो खुजली का या जो स्किन डिसीज़ का असर है, वो ख़त्म हो जाएगा। <clears throat> उसी दिन श्री देवांशु शर्मा भी आए, जो अपने दो वर्षीय बच्चे को लेकर आए। उसको भी उन्होंने इसी तरह से नहलाया और उसके कपड़े को वहाँ उस बबूल के पेड़ पर फेंक दिया। मैं हतप्रभ हुआ कि ये ये कौन सा टुटका है या ये कौन सी बात है। ये टोटका मैंने भी नहीं सुना था और उसको टोके जाने पे इतनी नाराज़गी क्यों? और जब शिव कुमार जी से उस कांस्टेबल ने बात की थी तो उन्होंने भी सब कुछ बताने के बाद नाराज़गी व्यक्त की। उन्होंने कहा, भाई आपका ये काम तो है नहीं, आप चोरों उचक्कों को तो पकड़ नहीं पाते हैं, यही लूट हो जाती है, आप कुछ नहीं कर पाते हैं, हम कोई धार्मिक आयोजन, हम कोई धार्मिक कार्य कर रहे हैं अपने अपने हिसाब से जो हमको करना चाहिए, आप उसमें टोक रहे हैं, इसमें कौन सी मैंने चोरी कर ली। तो उसको ऐसा लग गया कि ये कोई टोने टोटके वाली बात है और ये कहा जाता है कि टोना टोटका करते समय टोका नहीं जाता। जो भी आपके अड़ोस पड़ोस में ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पर टोना टोटका न किया जाता हो। और जब भी टोना टोटका किया जाना होता है या कोई जाता है सड़क पर या किसी सार्वजनिक स्थान पर, घर वालों को ये सख्त हिदायत होती है कि इसमें किसी तरह की टोक टाक न की जाए। यानी टोने टोटके में टोक टाक ये उसके टोटके को उसको नष्ट कर देता है, उसके असर को ख़त्म कर देता है। <clears throat> तो मुझे अपने बहुत ही बचपन की एक बहुत छोटी सी याद जो मेरे दिमाग में अभी भी है, वो ये थी कि गाँव में हमारे जब दिवाली के दूसरे दिन माता जी सुबह सुबह तीन चार बजे एक सूप सूप जानते होंगे जो छठ की पूजा में जिस सूप में आ, सब फल और सब लेके अर्घ के समय ले जाते हैं, वही सूप जो जिससे दाल और इन सब में से छिलके बाहर किए जाते हैं, गाँव में औरतें करती हैं। अब तो खैर हर चीज़ की मशीन हो गई है, लेकिन गाँव में आज भी सूप का ही प्रयोग होता है। तो अम्मा वहाँ पर सुबह सुबह सूप को एक डंडे से पीटती थी, दलिद्र जा, यानी दिवाली के दिन लक्ष्मी आई हैं तो जो दरिद्र नारायण वहाँ बैठे हुए हैं वो फ़ौरन चले जाएं, और सूप की आवाज़ से वो दरिद्र नारायण डरते थे और उनको वहाँ से भगा दिया जाता था ताकि साल भर लक्ष्मी का निवास घर में हो। <clears throat> लेकिन साथ ही साथ रात में सभी बच्चों को, हमारे सभी भाई बहन, चाचा के जितने हमारे बच्चे थे, इन सबको, चूँकि दीपावली में सब लोग गांव जाते थे, सबको सख्त हिदायत होती थी कि सुबह जब सूप की पिटाई होगी तो कोई बोलेगा नहीं, कोई आवाज़ नहीं लगाएगा, कोई पूछेगा नहीं कि अम्मा ऊपर कहाँ क्या कर रही हो तुम, या ये क्या कर रही हो। तो हम लोग उस दिन भी कौतूहलवश हम लोग जगते रहते थे कि अम्मा सुबह चार बजे वो दलिद्दर को भगाएंगी। तो वो टोकने में जो टोका टाकी है उसको शायद बुरा माना जाता है, <clears throat> या शायद जो भी अंत्रतंत्र मंत्र करने वाले लोग हैं वो इसके लिए मना ही करते हैं कि टोटके में कोई टोटा टोटा टोका टाकी नहीं होनी चाहिए। टोटके में टोका टाकी ये वर्जित है, इस तरह की बात उसने बताई जो उसके उसका कहना था। <clears throat> मैंने इसके बारे में एएमयू में वनस्पति विभाग, वनस्पति विज्ञान विभाग के, चूँकि मैं बॉटनी का विद्यार्थी हूँ, मैंने उनसे संपर्क किया। मुझे एग्जैक्ट नाम ध्यान नहीं है, शायद डॉक्टर खालिद उनका नाम था। मैं बराबर जाता रहता था बॉटनी में। मैं जहाँ भी अपने तैनाती के दरमियान जिस भी ज़िले में रहा हूँ, उस ज़िले के जो डिग्री कॉलेज संबंधित या अगर यूनिवर्सिटी है तो बॉटनी के लोगों से, बच्चों से मिलने में ज़रूर जाता रहा हूँ। मैंने उनसे पूछा कि साहब ये ऐसा ऐसा है, आप ज़रा बताइए, ये है तो बबूल वैसे, लेकिन क्या है इसका, क्या कोई मेडिसिनल वैल्यू है कि लोग वहाँ जाते हैं और ये कहते हैं स्किन डिसीज़ उनकी ख़त्म हो जाएगी। तो <clears throat> उन्होंने कहा हाँ ये बबूल है, और मैंने भी इसके बारे में, मुझे भी बड़ा अजीब लगता था, तो आज से कोई दस बारह साल पहले मैंने इसके बारे में जानकारी की थी, अपने यहाँ बॉटनी के लोगों से पूछा था। तो दरअसल ये इसका नाम जो पेड़ है ये तो बबूल है, लेकिन छौकर कह के इस पे ये लोग ये कपड़े डालते हैं। छौकर, छौकर का, छौकर दरअसल शमी का स्थानीय नाम है, आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा। शमी के पौधे का स्थानीय नाम है और शमी के लिए ये कहा जाता है कि इसकी पूजा आ, इसकी पूजा दशहरे के दिन की जानी चाहिए, तब शायद वो रोग से संबंधित चीज़ें दूर होती हैं। इस तरह का विधान बताते हैं धार्मिक साहित्य में है। और अगर कहीं शमी उपलब्ध नहीं है तो आशमंतक, उसी तरह छोटी छोटी पत्तियों वाला आशमंतक एक वृक्ष होता है, आशमंतक की पूजा की जानी चाहिए। ये डॉक्टर साहब ने हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट जो बॉटनी के थे वो उन्होंने बताया मुझे कि ये ये तो लोकल लोगों का मानना है, लेकिन ये शमी नहीं है। और ये बात सही है कि इस जगह पर पहले एक शमी का बड़ा पेड़ था और उस पर इसी तरह से इससे भी ज़्यादा बड़ी संख्या में लोग अपने ये बच्चों को नहला के कपड़े फेंकते थे। और कोई उनका ये कहना है कि मेरे स्टूडेंट्स, पुराने स्टूडेंट्स और उन लोगों के हिसाब से करीब पचास साल से तो लोग जानते हैं कि ये यहाँ हो रहा है। और लगभग पचास साल पहले शमी का एक पेड़ यहाँ था जो सूख गया। सूखने के बाद उस स्थान पे ये बबूल का पेड़ था और तब से लोग इसी बबूल के पेड़ पर फेंकते हैं। और शमी का जो बोटेनिकल नेम है वो अकेशिया सूमा है। ये बबूल की फैमिली का ही होता है। इसी तरह अकेसिया कैटेचू, अकेसिया नाम के ये सारे हैं। आशमंतक भी अकेशिया है, बबूल भी अकेशिया है और शमी भी, शमी का बोटेनिकल नेम अकेशिया सूमा है। ये <clears throat> बहुत फिर इसको जानकार लोगों से मैं पूछता रहा और फिर मैंने इनको बुलाया, बैशाखी लाल जी को जो सत्तर साल के थे और शिव कुमार जी को भी बुलवाया। उनसे पूछा कि ये ट्रेडिशन आपको कहाँ से मिला? तो उन्होंने कहा साहब ये फैमिली ट्रेडिशन है, लोग बताते हैं कि बच्चों को, खासकर बहुत छोटे बच्चों को जब कभी कोई इस तरह की खुजली या कोई स्किन डिसीज़ हो जाती है तो इसी यही बताया गया, पुरखों ने यही बताया कि ये इसको आप उसके पेड़ के नीचे नहला के और फिर अगर आप वो कर देंगे पेड़ पर तो जैसे ही ये सूखेगा वैसे ही ये रोग आपका दूर हो जाएगा। अब सवाल ये था, मैंने ये बात फिर अपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को बताई तो उन्होंने कहा, मैंने कहा भाई इसको रुकवाइए, ये अंधविश्वास है। अगर किसी दिन इसी तरह ठंड में कोई बहुत छोटा बच्चा उसके साथ कोई दिक्कत हो गई तो कौन जवाब देगा कि उसकी जान सिर्फ हम लोगों की नेग्लिजेंस की वजह से, हम ये जानते हुए भी कि यहाँ बहुत छोटे बच्चों को सुबह सुबह बहुत ठंडे पानी से नहलाया जाता है जो उनके स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। तो फिर हम दोनों लोगों ने बैठ के उस दिन इंटरनेट पे बहुत सर्च किया कि क्या अंधविश्वास को रोकने के लिए कोई ऐसा कानून है जिसमें हम भले इनको गिरफ़्तार न करें, इनको एहसास करा दें कि ये आप काम जो कर रहे हैं ये गैर कानूनी है। आप इसके लिए, स्किन डिसीज़ के लिए बहुत ढेर सारे डॉक्टर्स हैं यहाँ पर जिनसे संपर्क कर सकते हैं। <clears throat> तो ये उन्होंने बताया कि महाराष्ट्र में आ, आ, एक कानून 2013 में बनाया गया था उस कानून का नाम था Maharashtra prevention and eradication of human sacrifice and other inhuman evil and Aghori practices and black magic act ninety two thousand thirteen. यानी जो अघोरी प्रैक्टिसेस हैं, अघोरी संप्रदाय है एक, जो मांस का और तमाम पंचमकार जिसको कहते हैं, पाँच प्रकार के म का प्रयोग करता है जो इनह्यूमन है। इनह्यूमन एक्ट की बात करते हैं, काला जादू की बात करते हैं कि काला जादू के नाम पर इसको कैसे रोका जा सकते हैं। <clears throat> तो ये सिर्फ महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने ये 2013 में एक कानून बनाया था, जिसका इतना लंबा नाम आपको मैंने बताया। और ब्रिटेन में, इंटरनेशनल लॉ में, ब्रिटेन जो हमारी कानून की जननी है, हमारी लॉ की जननी है, ब्रिटिश रूल के बाद जब हम आज़ाद हुए तो बहुत बड़ी छाया हमारे संविधान पे, कानून पर ब्रिटेन की है। ब्रिटेन में भी विच क्राफ्ट एक्ट 1542 यानी पंद्रह सौ बयालीस में, बयालीस में ये विच क्राफ्ट एक्ट लाया गया था, जिसमें इस तरह के अंधविश्वास करने वालों के विरुद्ध कानूनी अधिकार स्थानीय अधिकारियों को दिए गए थे। तो ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के राज्य नॉर्थ कैरोलिना में, पापुआ और न्यू गिनी में भी इस तरह के छोटे-छोटे कानूनी प्राविधान हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में या कोई केंद्रीकृत कानून ऐसा नहीं है जिसमें हम इन इस, इस तरह के अंधविश्वास को रोक सकें। हम क्यों इंटरेस्टेड हैं या हम क्यों इसे रोकना चाहते हैं, और हमारे पास अगर कोई कानूनी हथियार नहीं है, हमें हमारे पास कोई कानून नहीं है, तो हमारे रोकने से इन लोगों पे क्या असर पड़ेगा, ये भी उनसे डिस्कस किया और बताया कि दो बार ही सिर्फ लोगों से पूछा गया और उन्होंने बहुत बहुत नाराज़गी व्यक्त की कि इस तरह के काम में टोका-टाकी नहीं की जाती है और अगर आपने टोका-टाकी की है तो ये हमारा जो जो हमने इतना प्रयास किया है बच्चे की स्किन डिसीज़ को दूर करने के लिए, ये बेकार हो जाएगा। <clears throat> अब दिक्कत ये है कि यहाँ पर इतने बड़े-बड़े संस्थान हैं हमारे अलीगढ़ में कि मैं क्या बताऊँ कि यहाँ एएमयू है और तमाम बड़े संस्थान हैं, शिक्षण संस्थान हैं, शिक्षा का केंद्र रहा है ये। और वहाँ उसी शहर में, उसी शहर के बीच में अंधविश्वास का इतना बड़ा इतना बड़ा निशान या इतना बड़ा आपको आते जाते किसी को भी दिख जाएगा और लोग जानने की कोशिश ज़रूर करते होंगे। और इस तरह के टोने टोटके मानने वालों का जो ये समूह है, इसने बहुत ढेर सारे बाबा हमारे देश में पैदा किए हैं। नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी जानते हैं। और हमने, हम लोगों ने ये भी डिस्कस किया कि जिस दिन कोई इसमें इंटरेस्टेड आदमी, इसी तरह का कोई ज्ञानी पुरुष जो आजकल बाबाओं के नाम से जाने जाते हैं और ज़्यादातर जेल में हैं, वो कोई शमी का असली पेड़ लगा के एक आश्रम खोल लेगा और ये कहेगा कि आप बबूल पे क्यों फेंकते हैं, ये हमारे पास शमी का असली पेड़ है और आप इस पर आके अपना जो ये कार्यक्रम है अंधविश्वास संबंधी, इस पे आप फेंका करिए और फिर धीरे धीरे एक बड़ा सा समूह खुल जाएगा और फिर हम बेबस हो जाएंगे, हम कुछ नहीं कर पाएंगे इस तरह के, इस तरह के बाबाओं को बढ़ने से रोकने के लिए। अब <clears throat> जो अगर कानून नहीं है तो हमारी जिम्मेदारी है। हम कानून के एब्सेंस में हम पुलिस के पास चूँकि कोई अधिकार नहीं बचा है कि हम इनको, हम जैसे ही छुएंगे इन्हें, हम जैसे ही इनसे बात करेंगे, हमें तुरंत कहीं न कहीं से इसके विरोध का सामना करना पड़ेगा। और जो कोई ऐसा नहीं कि सिर्फ यही एकमात्र अंधविश्वास है जो लोगों को परेशान करता है, उनके स्वास्थ्य से खिलवाड़ करता है। देखिए, एक बात और ये भी समझिए कि इनकी कभी ये चोरी नहीं होती इन कपड़ों की। चोर भी ये मान के चलते हैं कि अगर हम इसको चोरी करेंगे तो ये जो इसका वो है, जो इसका कुप्रभाव है या इसका जो भूत है वो मेरे ऊपर लग जाएगा, इसलिए हम इसकी चोरी नहीं हुई आज तक। वैसे तो इससे ख़राब भी कपड़े चोर जब घर में घुसते हैं तो उठा ले जाते हैं, लेकिन इन कपड़ों को कभी किसी ने चोरी, वो जितने वहाँ दिखाई देते हैं वहाँ वो बढ़ते ही रहते हैं, जैसा उस हमारे सिपाही ने बताया वहाँ जो पिकेट की ड्यूटी करता है, उसमें कभी कोई कमी नहीं होती है। इसी तरह से जो ये अंधविश्वास करने वाले हैं, गंडा, ताबीज, मंत्र, पीर, मज़ार की चादरें, शमशान घाट और अवघड़ क्रियाओं में ये लोग जो किसी भी मर्ज को भूत बता देते हैं, प्रेत, शैतान, जिन्न, छाया, बरम, इसका इलाज करने वाले ये जो जितने पाखंडी और ढोंगी लोग हैं, इनका समाज ही इलाज कर सकता है। शायद कानून, अगर कानून के एब्सेंस में हम इसके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं। एक एक जो वस्त्र उसमें जो कपड़े पड़े हुए थे, सौ, दो सौ, ढाई सौ के होंगे पुराने के बाद भी, अगर इतना खर्च करके किसी स्किन के डॉक्टर को दिखा दिया जाए तो ये रोग ज़रूर दूर हो जाएगा। हमें बिल्कुल पूरा पूरा यकीन है कि उससे ये ठीक हो जाएगा, बजाय इसके कि आप सुबह सुबह इस जाड़े में किसी बच्चे को बर्फ़ जैसा ठंडा पानी पिला के नहला के और उसके स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। अब देखिए, अलीगढ़ में कौन कौन से ऐसे शिक्षा के बड़े केंद्र हैं और जहाँ से लोग पढ़ के निकले होंगे, जहाँ के पढ़े हुए लोग उस अलीगढ़ में रह रहे होंगे, लेकिन फिर भी ये अपने इसको रोकने का काम किसी ने नहीं किया। ये अपनी तरह से फलता फूलता रहा और आज भी वैसे ही है। मुझे पूरी उम्मीद है, मैं अपने मित्रों से, अपने दोस्तों से जो इसे सुन रहे हैं, उनसे अनुरोध भी करूँगा जो अलीगढ़ के हैं कि वो देखें उसे कि क्या अभी भी उस जगह पे है। और मैंने इस पर एक फेसबुक पोस्ट की थी, बहुत इस इससे बहुत दुखी होकर कि इतने पढ़े लिखे समाज में इस तरह का भी काम हो रहा है। वो 19 नवंबर 2017 की हमारे पेज पर ये पोस्ट पड़ी हुई है। उसमें उस पेड़ की फ़ोटो है। शहर के और अलग अलग इलाकों में इस तरह के पेड़ में जो कपड़े पड़े हुए हैं, आप उसको देखिए और ये भी देखिए कि किस तरह से बहुत ही शैतानी तरीके से अपने ही बच्चों या अपने ही घर वालों के के ऊपर ये अन्धविश्वास का प्रयोग करके लोग उनकी स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। 19 नवंबर 2017 की मेरे पेज पर पोस्ट है, जिसमें ये सारे पेड़ दिखाई गए हैं। सारे पेड़ जब जब मैं निकलता था तो हमारे साथ जो पुलिस का फोटोग्राफर चलता था तो मैं उससे अनुरोध करता था कि ये ये फ़ोटो ले लीजिए। शायद ये फ़ोटो हमें उत्तर प्रदेश में किसी भी ज़िले में कभी भी पोस्टिंग में ये देखने को नहीं मिली। और ऐसी जगह मिली जहाँ पर एएमयू है, जहाँ पर यूनानी चिकित्सीय पद्धति का प्रसिद्ध तिब्बिया कॉलेज है, मलखान सिंह जिला अस्पताल है, श्री दीनदयाल उपाध्याय चिकित्सालय है और बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर हॉस्पिटल और डॉक्टर्स हैं। डॉक्टर की कोई कमी नहीं है। हर चौराहे पर, अमूमन हर चौराहे पर एक डॉक्टर, एक क्लिनिक या एक नर्सिंग होम है। और स्किन की समस्या है, कुछ वहाँ पानी में इस तरह की दिक्कत है कि स्किन डिसीज़ की वहाँ बड़ी समस्या है। जैसे हमारी सीएमओ साहब से बात हुई, उन्होंने कहा साहब हमारी ओपीडी स्किन डिसीज़ से के पेशेंट से भरी रहती है मलखान सिंह चिकित्सालय की। और बाकी जो प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स हैं उनमें भी स्किन के स्पेशलिस्ट यहाँ पर काफ़ी बड़े बड़े हैं और वो सर्वाइव करते हैं क्योंकि उनको पेशेंट्स बहुत ज़्यादा मिलते हैं। तो वो उसको दूर किया जाना आवश्यक है कि पानी में क्या कमी है, ग्राउंड वाटर में क्या कमी है, ड्रिंकिंग वाटर की सप्लाई कहाँ से हो रही है, क्या उसमें कोई अशुद्धि है जिसकी वजह से स्किन डिसीज़ हो रही है, इसको ठीक करने की आवश्यकता है ताकि ये मर्ज़ ठीक हो। लोगों को बताने की आवश्यकता है कि आप ये बच्चों को इतना कष्ट दे के और दो सौ रुपये का कपड़ा अपना पा उस पर पेड़ पर फेंक देते हैं, इतना ही दे के आप सरकारी अस्पताल में इलाज करा लेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। मेरे कहने का आशय ये है कि हालांकि ये इशू ऐसा था जिसका क्राइम से बहुत कुछ लेना देना नहीं था। लेकिन समाज के भीतर ये इसी तरह से किसी की हेल्थ के साथ खिलवाड़ किया जाना, किसी को अंधविश्वास, किसी को, और मैंने आपको बहुत ढेर सारे क्राइम से रिलेटेड अंधविश्वास की बातें बताई हैं और अलीगढ़ की बताई हैं। अलीगढ़ में नरबली की जो दो बड़ी घटनाएँ हुई थीं मैं आपके सामने रख चुका हूँ, जिनमें छोटे बच्चों की तांत्रिकों ने नरबली के नाम पर हत्या कर दी थी। और एक बच्चा जो तो अपने पूरे परिवार में अपनी तीन बहनों और अकेला भाई था वो, और उसकी नरबली जिस तरह से हुई थी, बहुत रोंगटे खड़े करने वाला वो एपिसोड था। तो ऐसे में आ, आ, इतने पढ़े लिखे होने के बावजूद भी शहर के बीचों बीच में इस अंधविश्वास के मानने वाले <clears throat> या उनको बताने वाले, उनको यकीन दिलाने वाले, और दूसरा अगर महाराष्ट्र की तरह, अगर Britain, America, New Papua Guinea, छोटे छोटे देशों की तरह हम भी इस पर एक कानून ले आएँ जिनमें इस तरह के बिना सिर पैर के अंधविश्वास, आपकी धार्मिक आस्था से जुड़ा हुआ कुछ हो तो कोई बात नहीं है, <coughs> लेकिन ये बिना सिर पैर के अंधविश्वास से आ, कितना हम पीछे जाते हैं, हमारी सोच कितनी पीछे हो जाती है, इसे दूर करना ज़रूरी है। हम सब लोग इसका प्रयास करेंगे, हम सब लोग इसका हाथ इस पर हाथ लगाएंगे, तभी शायद इस तरह के अंधविश्वास हमारे समाज से दूर होंगे और जिनको इस तरह की बीमारी है उनको उसका सही इलाज मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही शायद। बहुत बहुत धन्यवाद।